आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। इस चैनल के प्रत्येक वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Sadhana के प्रारंभ में, Sadhana के मध्य में और Sadhana के बाद में भी जो जो भी इंफॉर्मेशन एक साधकों के लिए आवश्यक होती है, वही इस चैनल में वीडियो के माध्यम से बताने का एक प्रयास है। इसलिए कोई भी वीडियो छोड़ना नहीं है, पूरे पूरे वीडियो देखने हैं, जिससे कि पूरी पूरी एक समग्र दृष्टि का विकास हो और समझ में आए कि Sadhana का मतलब क्या होता है। क्योंकि दो चार वीडियो देख के एक निष्कर्ष निकाल लेना Sadhana के बारे में वो ठीक नहीं रहेगा। बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं। आप खुद ही देख लीजिए कि कितने वीडियो बन चुके हैं अभी तक और इसमें कितनी तरीके की चीज़ें आपको मिल रही होंगी। तो ये नहीं मानना चाहिए कि वेद हमसे, वेदों से हमको कोई मतलब नहीं है या शास्त्रों से हमको कोई मतलब नहीं है या हमको एक ही पार्ट से मतलब है, ऐसा नहीं सोचना चाहिए। सा, Sadhana की जो विधियाँ वगैरह हैं उसके आगे की भी बातें सोचनी चाहिए, क्योंकि विधियों से भी एक ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जीवन का प्रत्येक पक्ष एक Sadhana का अंग है, तो इसलिए हर पक्ष को देखना ज़रूरी है। तो इसी विचार से मैंने जो है जो एक VRAT PARV Rahasya के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें कई वीडियोस हैं, उनको आप देखिएगा। उसमें से वीडियो नंबर है 230, VRAT PARV Rahasya भाग एक, व्रत रहस्य अनंत पुण्य सौभाग्य आरोग्य, ये आप देखिएगा। उसमें मैं व्रत रहस्य के बारे में बताया। उसी के कंटिन्यूशन में जो है 232 नंबर का एक वीडियो है, महाशिवरात्रि व्रत रहस्य और मास शिवरात्रि व्रत ज्योतिर्लिंग शिव सायुज, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। महाशिवरात्रि व्रत रहस्य के बारे में है बताया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि साधकों को मालूम होना चाहिए और वो पता होंगी तो समझ में भी आएगा कि उस रात्रि का कितना महत्व होता है। उसी के कंटिन्यूशन में मैं ये वीडियो नंबर 233 VRAT PARV Rahasya भाग 2 बना रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ। VRAT PARV Rahasya भाग 2, पर्व रहस्य संधि काल 9 पर्व प्रकार। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा, मैंने वर्ड यूज़ किया व्रत पर्व रहस्य, तो व्रत को एक अलग मानिएगा, पर्व को एक अलग कॉन्सेप्ट मानिएगा और उस हिसाब से देखना है। तो व्रत के बारे में जो मैंने रहस्य के बारे में बताया वो वीडियो नंबर 230 में बता दिया है, व्रत रहस्य के बारे में। अब मैं यहाँ पे आपको पर्व रहस्य के बारे में बता रहा हूँ। तो पहले तो जाने पर्व होता क्या है, मीनिंग ऑफ पर्व क्या है। पर्व का मतलब होता है गांठ, उसको संधि काल कहते हैं। बेसिकली वो संधि काल है, जंक्शन।
जैसे कि जो जंक्शन को इसलिए इम्पोर्टेंस दी गई है क्योंकि जैसे जीव और ब्रह्म की संधि मानी जाती है। जितने भी संधि काल होते हैं, जो त्रिकाल की संध्याएँ होती हैं, जैसे कि सनराइज़ की, यानी सूर्योदय के समय में और सनसेट के समय में, सूर्यास्त के समय में और बीच में मध्यकाल में भी, मध्याह्न में भी, ये त्रिकाल संध्या कहलाती है। ये तीनों संध्याएँ जो हैं जो कि नित्य आती हैं, इसमें जो है ये काल नित्य आता है। अब मैंने कोई वीडियो आप देखिएगा अग्नि Sadhana के बारे में, संपूर्ण अग्नि Sadhana, वैदिक, संपूर्ण वैदिक अग्नि Sadhana, शायद वीडियो नंबर पचहत्तर है, देखिएगा उसमें। उसमें मैंने अग्निहोत्र के बारे में बताया। अग्निहोत्र जो होता है वो सनराइज़ और सनसेट के समय पर होता है, संधि काल में होता है। संधि काल का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, उसमें बहुत सूक्ष्म रहस्य होते हैं। किसी समय मौका मिलेगा तो मैं संधि काल के बारे में भी और भी कई जानकारी आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। लेकिन अभी समझ लें वो संधि काल जो होता है, जो वो नित्य आ रहा है, वो कितना इम्पोर्टेंट है, कितनी इम्पोर्टेंस दी गई है उसको। तो उसी तरीके से जो ऐसे भी हो सकते हैं कुछ ऐसे काल जो कि विशेष अवसरों पर घटित होते हैं, जैसे पूर्णमासी यानी पूर्णिमा और अमावस्या, ये होता है शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष के संधि काल को जो है उसको ये पढ़ते हैं। संक्रांति आती है जिसमें सूर्य जो होता है उसका संक्रमण जो होता है उसके कारण में या उसके वजह से जो सूर्य अपनी राशि को एक राशि से दूसरी राशि में जब जाते हैं तो संक्रमण का जो समय होता है, परिवर्तन का समय होता है, वो भी एक संधि काल होता है। इन सबों को में भी जो भी जो भी उनको पर्व के रूप में उनको माना जाता है और उनका बहुत बहुत बड़ा महत्व होता है Sadhana की दृष्टि से देखा जाए। और इसके इसके जो एडवांटेजेस क्या हैं पर्व के, अगर हम पर्व को त्यौहार के तरीके जिसको हम कहते हैं, उनको पर्व की बात करें जो संधि काल में हो रहा है, उनके उसको मनाने से क्या होता है कि जीवन में बहुत उल्लास आता है, क्योंकि क्या है ना, जंक्शन होता है वो, उसमें एक विशेष प्रकार की ऊर्जा का एक प्रवाह बनता है उसके अंदर में। और जो अगर इसको सामाजिक रूप से देखा जाए तो ये सब होता है कि जो बड़े बड़े उच्च कहने चाहिए जो कर्म होते हैं या उसकी तरफ उद्देश्य होते हैं, उस तरफ लोगों का ध्यान जाता है, क्योंकि वो एक विशेष मानसिकता से उन पर्वों को मनाया जाता है सात्विक सात्विक दृष्टि से, तो एक उच्च आदर्शों की तरफ भी लोगों का मन जो है जाता है और ये समाज को चेतना भी देते हैं। ये तो मैंने सामाजिक बातें बताई। साधनात्मक दृष्टि से आपको बताया संधि काल है। संधि काल में कोई भी Sadhana करी जाएगी, कोई भी चीज़ जप किया जाएगा, तप किया जाएगा, दान किया जाएगा, यज्ञ किया जाएगा, कोई भी क्रिया करी जाएगी, उसका बहुत बड़ा प्रभाव पैदा होता है।
एक तो ये बात हुई। अब कितने प्रकार के पर्व होंगे? तो नौ प्रकार के पर्व होंगे। अब एक एक करके मैं इसको थोड़ा बताने का प्रयास करूँगा, क्योंकि लोगों को पर्व के बारे में केवल त्यौहार के रूप में जैसे मन में रहता है कि बस एक त्यौहार का मतलब एक पर्व हो गया, ऐसा नहीं है। ये नौ प्रकार के हैं। अब आप देखेंगे कि किस कि क्या क्या चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। तो पहला तो मैं बताऊँगा दिव्य पर्व के बारे में। जो पहला प्रकार हुआ पर्व का वो है दिव्य पर्व, जो कि क्या होता है, तिथि, नक्षत्र, दिन, ग्रह, योग के कारण मनाए जाते हैं। जैसे संक्रांति आई, मैंने पहले भी बताया आपको, सूर्य संक्रमण में परिवर्तन होने से ये जो है, यानी कि एक सूर्य का एक राशि से दूसरी राशि में जाने से संक्रांति उसको पर्व मनाया जाता है। ये घटना क्या करती है, क्योंकि ये संधि काल हुआ परिवर्तन का, तो ये जो है व्यक्ति की बुद्धि और विश्व की जितनी ऊष्मा होती है, क्योंकि ये सूर्य जो होता है वो ऊष्मा का कारक होता है, उसको प्रभावित करती है। उसकी वजह से क्या होता है कि संसार भर में जितने भी क्रियाकलाप होते हैं वो प्रभावित होते हैं। तो वो उस समय संक्रांति काल कहा जाता है, उस समय भी पर्व मनाए जाते हैं, जैसे मकर संक्रांति हुई। दूसरी दूसरा एक होता है दिव्य पर्व में आता है कुंभ पर्व होते हैं। इसमें क्या होता है, सूर्य, चंद्र और बृहस्पति का संयोग होता है और ये प्रति बारह वर्ष पड़ते हैं, जैसे प्रयाग में, हरिद्वार में, उज्जैन में और नासिक में। फिर तीसरा दिव्य पर्व होता है ग्रहण का, चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण जैसे समझ लें। इस समय भी जो किए गए इन कार्यों का बहुत अधिक महत्व होता है, जैसे जप, यज्ञ और दान इस समय करने का बहुत महत्व होता है। और इसमें लेकिन वर्जित कार्य भी कुछ होते हैं, उनको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। हालांकि एक अलग चर्चा का विषय हो जाएगा, अलग से वीडियो उसके लिए बनाने पड़ जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर शॉर्ट में मैं बताऊं तो यह है कि जो कुछ वर्जित कार्य हैं, जैसे कि आहार, उस समय जो है खाना पीना नहीं खाना चाहिए, ये सब जहाँ तक हो सके अवॉइड करना चाहिए। अब जो भी बीमार हैं या अशक्त हैं, कोई परेशानी है तो उनके लिए तो बात नहीं है, लेकिन ये कि जो नॉर्मल लोग हैं अगर उसका पालन कर सके तो उस समय आहार नहीं लेना चाहिए, नहीं तो फिर रोग इत्यादि भी आते हैं इसके। और सहवास नहीं करना चाहिए, इससे क्या होता है कि नेत्र ज्योति जो है वो कम हो जाती है। अनुचित वार्तालाप या कार्य बिना मतलब के ये सब नहीं करने चाहिए, बिना मतलब बोलना, बिना बिना मतलब कार्य करना, ये सब नहीं करना चाहिए। उससे क्या होता है, बुद्धि के विकार पैदा होते हैं। अगर गलत काम करे जाएँ तो, गलत बातें बोली जाएँ तो, और रोग पैदा होते हैं।
तो मैंने आपको संक्रांति दिव्य पर्व के बारे में बताया, कुंभ पर्व के बारे में बताया, ग्रहण के बारे में बताया, फिर पुरुषोत्तम मास के बारे में बता रहा हूँ। पुरुषोत्तम मास क्या होता है कि प्रत्येक तीन वर्ष के पश्चात में एक चंद्रमास बढ़ जाता है, जिसे पुरुषोत्तम मास कहते हैं। यह पूरा महीना ही पर्व होता है। ये जंक्शन है कि कितना बड़ा जंक्शन है ये समय का। इसमें संयम उपासना का महत्व अत्यधिक है। अधिक मास जब चंद्रमास जब चंद्रमास के लगातार दो पक्षों में सूर्य की संक्रांति नहीं पड़ती है, तब वो एक मास अधिक हो जाता है, इसलिए इसको अधिक मास कहते हैं। ये जो स्पेशल मास है, इसमें स्नान, जप, तप का विशेष पुण्य होता है। तो मैंने आपको ये दिव्य पर्व के बारे में बता दिया आपको। अब मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा वाला जो है पर्व, यानी कि जो टोटल 9 टाइप्स के पर्व हैं उनमें से पहला दिव्य पर्व है। अब आपको मैं दूसरा टाइप बताऊँ, देव पर्व। देव पर्व क्या होता है कि जो देवताओं का पर्व ऐसा समझना चाहिए। और जो होता है कि जितने भी देवताओं के जो कहते हैं उनके नाम पे जितने भी या उनके समय पे जो भी पर्व मनाए जाते हैं उनको देव पर्व कहते हैं। जैसे क्या होता है कि जो हमारा एक वर्ष होता है वो देवताओं का एक दिन या एक रात्रि के बराबर होता है। और मतलब हमारा एक वर्ष देवताओं का फुल वन डे समझ लीजिए, दिन और रात मिला के। अब जब होता है, जब सूरज जो है उत्तर दिशा में मूव करते हैं, उत्तरायण होते हैं, तो वो देवताओं को दिन माना जाता है। और जब दक्षिणायन होता है, यानी सूरज होते हैं वहाँ से डिक्लाइन करते हैं, तो वो जो देवताओं को रात्रि काल माना जाता है। जितने भी मांग, मांगलिक कार्य होते हैं उत्तरायण में होते हैं। इसलिए क्या होता है कि एक महीने की दोनों पक्षों में जो शुक्ल पक्ष होता है वो देवताओं का कार्यकाल होता है और कृष्ण पक्ष जो होता है उनका आराम करने का समय होता है। इसलिए जितने भी पर्व, अधिकांश पर्व जो देवताओं के होते हैं वो शुक्ल पक्ष में ही पड़ते हैं। ये एक भी इम्पोर्टेंट बात है। बाकी तो जैसे कि इम्पोर्टेंट पर्व अगर उनके बताया जाए तो गणेश चतुर्दशी, एकादशी, प्रदोष, ये सब तिथियां भी होती हैं जो कि देवताओं के विशेष पर्व इनको माने जाते हैं। और ग्रहों के अनुसार तो जो जिन जब ग्रहों का जिन जिस ग्रह का प्रभाव अधिक होता है पृथ्वी पर, उस दिन जो है उनके ग्रह के नाम से जो पर्व माने जाते हैं। अब जो मैंने बताया कि जो गणेश जी का जो पर्व है वो गणेश चतुर्दश, गणेश चतुर्थी हुआ और विष्णु जी का एकादशी हुआ और भगवान शंकर का प्रदोष हुआ। इसी तरीके से विभिन्न विभिन्न जो है देवी देवताओं के पर्व होते हैं।
तो ये मैंने देव पर्व के बारे में बताया। अब पितृ पर्व के बारे में जो तीसरा पर्व हुआ, इसमें जो वो होता है जिसमें श्राद्ध करे जाते हैं, वो समय जो होता है अश्विन मास का कृष्ण पक्ष का पूरा पर्व जो है वो पितृ पर्व कहलाता है। और ये मास जो होता है पितरों के लिए दिन में कि उनके भोजन काल होता है और उसमें जो है उनको पिंडदान इत्यादि करके श्राद्ध किए जाते हैं और ये इम्पोर्टेंट दिन माने जाते हैं पितृ पर्व में। इसके अतिरिक्त जो है अमावस्या और संक्रांति के अवसर पर भी विशेष तीर्थों में जाकर पितृ श्राद्ध करने का भी विधान है। और इन दोनों जो भी उनके पितरों के नाम पे दान किए जाते हैं, पितरों के श्राद्ध किए जाते हैं, उनसे उनको बहुत तृप्ति मिलती है, क्योंकि वो उस समय वो पितृ जो होते हैं वो अब जो है उन सबों को ग्रहण करने के लिए बड़ा उत्सुक रहते हैं। इसके लिए आप अगर देखना हो तो पितृ दोष वाली सीरीज़ में आप मिलेंगे आपको। मैं उसमें वीडियो नंबर मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन उसके अंदर में पितृ पितरों वाले उसमें मिलेगा आपको जो होंगे दिव्य पितृ के बारे में भी जानकारियाँ आपको मिल जाएंगी उसमें, और पितरों के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी आपको मिलेगी और समझ में आएगा पितृदोष क्यों इत्यादि पैदा होते हैं। तो ये मैंने आपको तीसरा वाला पर्व पितृ पर्व के बारे में बताया। चौथा जो पर्व बता रहा हूँ काल पर्व, यह है। इनमें क्या होता है कि जब उन समय के हिसाब से जो पर्व माने जाते हैं, जैसे कि नया साल जब शुरू होता है कि पंचांग के हिसाब से अपने जैसे चैत्र शुक्ल प्रतिपदा जो है इस इसको जो है पर्व के रूप में मान्यता दी जाती है। और जैसे युगों की तिथियां हैं, युग के किस कौन सा युग किस तिथि को प्रारंभ हुआ उसके भी उसकी भी तिथियां हैं, वो उसको भी काल पर्व के रूप में मनाया जाता है। अब इसके बाद पांचवा वाला जो पर्व आएगा उसको जयंती पर्व कहते हैं। जयंती मतलब जिनके जो भगवान के अवतार हैं उनके बारे में, या जो जो कहते हैं कि हाँ, जो अवतार हैं, या उनको आप जैसे कहते हैं कि एग्जाम्पल में रामनवमी जो है और रामचंद्र जी की के रूप में जो उनकी याद में, जन्माष्टमी भगवान कृष्ण की याद में, शिवरात्रि, नरसिंह चतुर्दशी हनुमान जी की याद में हनुमान जयंती, गणेश चतुर्थी, परशुराम जयंती, ये सब जयंतियाँ मनाई जाती हैं। इसको मनाने का इसका जो मेन रीजनिंग है वो ये कि इस दिन जो है भगवान का स्मरण किया जाता है और आ, उनके जो उनके कैरेक्टर हैं, उनका चरित्र है, उनको दिमाग में रखा जाता है उन अवतारों का, और जो कि वो जिससे कि मन जो होता है व्यक्ति का वो अंतर्मुखी हो। ये ध्यान रखें कि ये जो भी चीज़ें हैं ये जिस जिसकी आप जयंती के बारे में सोचेंगे तो उसका विचार हमेशा मन में आएगा। अब वो विचार जो है, अगर वो व्यक्ति अच्छा नहीं है या बुरा है, जैसा भी है, तो उसकी याद के हिसाब से भी हमारे अंदर में भी चीज़ों में परिवर्तन होता है, हमारे भाव में भी। तो वो एक वही रीजनिंग है कि ये जो जयंती के रूप में जयंती जो होते हैं पर्व, वो भी एक मनाने का एक पर्वों के बीच में एक विधान है। अब छठे जो होता है, इसमें जो पर्व होता है इसको प्राणी पर्व कहते हैं। प्राणी मतलब जो कि कुछ ऐसे प्राणियों को माना जाता है कि जो कि दिव्य प्राणी होते हैं, जैसे कि नाग और गौ माता, ये दिव्य प्राणी माने जाते हैं। नाग पंचमी के दिन जो होता है नाग देवता की पूजा होती है और गौ माता की पूजा जो है वो गोपाष्टमी पे करी जाती है ये, क्योंकि इस दिन जो है भगवान कृष्ण ने जो है गो पूजन किया था, इसलिए गोपाष्टमी का भी बहुत बड़ा महत्व है। अब सातवां वाला जो पर्व हुआ उसको वनस्पति पर्व कहते हैं। जैसे कि कुछ ऐसी वनस्पतियाँ जिनको कि बहुत दिव्य माना जाता है और जिनके जिनको चूँकि प्रत्यक्ष सामने है इसलिए उनकी पूजा जो है प्रत्यक्ष पूजा का जो है कई उनकी भी पूजा करी जाती है। जैसे कि जो पीपल का वृक्ष है इसकी पूजा शनिवार को करने का विधान है। तुलसी की पूजा यद्यपि तो प्रतिदिन करनी चाहिए, लेकिन कार्तिक मास में और वैकुंठ चतुर्दशी में इनको इसकी पूजा का विशेष <clears throat> महत्व माना जाता है। और एकादशी के दिन जो देवोत्थान अपनी एकादशी है उस दिन जो है तुलसी जी के साथ में जो भगवान का जो विवाह कराया जाता है। और इसी तरह से जो वट वृक्ष होता है यानी बरगद, उस अमावस्या को उनका उनके पूजन का विधान है। और बृहस्पतिवार को केले केले के जो वृक्ष है उसकी पूजा करी जाती है। और जो जो होता है अपना बेल का जो वृक्ष है, बेल वृक्ष, यानी इससे बेल पत्र हम लोग थोड़ उसे निकालते हैं और भगवान शिव के ऊपर अर्पित करते हैं। उनका पूजन जो होता है सोमवार को किया जाता है। इसी तरह से जो शीतलाष्टमी होती है उस दिन शीतला माता की जब पूजा के साथ साथ जो नींबू का पेड़ होता है उसकी भी पूजा होती है। और कार्तिक मास में जो अक्षय नवमी है उस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा करी जाती है। तो ये जो वनस्पति पर्व हो गए, ये सातवां वाला पर्व मैंने आपको बताया। फिर अब आठवां वाला पर्व है जो उसको मानव पर्व कहते हैं। अब मानव मतलब जो मनुष्य यानी कि मैन मेड, जो अपने मनुष्य अपने तरीके से अपने जो उनको पर्व मनाते हैं, मैन मेड कहना चाहिए। जैसे कि किसी के जैसे इसके तीन प्रकार हो गए। जैसे किसी के मन में आया कि चलो भाई कुछ पूजा वगैरह यज्ञ वगैरह कथा इस तरह के कराते हैं वो, जिसमें कि लोग इकट्ठे हों, जैसे विश्वकर्मा पूजा करा दी। दूसरा होता है कि टाइप का होता है मानव पर्व में कि कि जो अपने जीवन से संबंधित होते हैं, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि विवाह महोत्सव के तरीके से अब एक पर्व मनाना के रूप में उसको सेलिब्रेट करते हैं, या पुत्र जन्मोत्सव के रूप में करते हैं, या गृह प्रवेश के दिन भी पूजा पाठ कराते हैं, वो भी एक पर्व के रूप में माना जाता है। तीसरे प्रकार के जो पर्व होते हैं जो विशेष उद्देश्य से करे जाते हैं, जिसमें कि लार्ज स्केल में कर दिए जाते हैं, जैसे कि जो भागवत जो होता है उनका पाठ कराना, उनकी कथा कराना, या पुराणों के जो है कथाएँ कराना, या और किसी कथाएँ को कराना, कीर्तन कराना, ये सब मानव पर्व के रूप में हो गए। अब इसके अलावा जो है ये मैंने आपको आठवां वाला पर्व बताया। इसके अलावा जो एक नवा एक पर्व होता है उसको तीर्थ पर्व कहते हैं। तीर्थ पर्व सोच रहे होंगे आप तीर्थ का पर्व का क्या मतलब हुआ? तो शास्त्रों में यह है कि यदि तीर्थ में जब तक कोई व्यक्ति रहता है वो पूरा समय उसके लिए पर्व काल के समान होता है। ये एक इम्पोर्टेंट बात है, यानी कि इस पूरे समय को पर्व के रूप में मानना चाहिए कि जिससे उसकी चेतना जो होती है वो दिव्य चेतना से कनेक्शन उसके बने रहते हैं और मन में उसको उल्लास भी, भी रहता है और साथ साथ उसके अपने पाप दोष की निवृत्ति होने का भी क्रियाएं हो रही होती हैं। हालांकि इसमें आप तीर्थ जो तीर्थाटन में सावधानियाँ वाले मेरे प्लेलिस्ट में देखिएगा, उसमें बहुत सारे वीडियो बने हैं कि तीर्थाटन में गलत काम इत्यादि यदि कोई कर दे तो वो अमिट प्रभाव हो जाते हैं पाप पापों के, वो सब नहीं करना चाहिए। बहुत सारे उसमें मतलब जो कि कई पॉइंट्स ऐसे रहने चाहिए, दिमाग में हमेशा रहने चाहिए तीर्थाटन के समय में सावधानियों के रूप में। वही मैंने एक प्लेलिस्ट जो बनाई हुई है उसको देखिएगा, तीर्थाटन में सावधानियों वाली में। इसके अलावा जो है जो कुछ ऐसे होते हैं विशेष तीर्थ में में जो पर्व काल होते हैं उनको भी जो तीर्थ पर्व कहा जाता है। जैसे कि ये है कि प्रयाग में जो होता है माघ मास जो होता है, माघ का महीना होता है, इस दिन जो होता है तीर्थों का अपने जो होता है जो जब वो माघ मास में जो माघ मेला लगता है उसमें कल्पवास इत्यादि भी लोग करते हैं। करते हैं इसलिए कि इन समय में क्या होता है तीर्थों का अपने जो धाम होते हैं दिव्य सूक्ष्म रूप से उनसे निकट का संपर्क बन जाता है। ये एक इम्पोर्टेंट बात है ये। अब इसमें ये समझना चाहिए कि जैसे एक मैंने वीडियो बनाया था वो काशी रहस्य वाले में देखिएगा, उसमें भी मैंने जो है बताया था कि जो अदृश्य और अदृश्य काशी वाले वीडियो देखिएगा, उसमें बताया था कि अदृश्य काशी का संबंध कैसे दृश्य काशी से बनता है और उसका प्रभाव जो है अदृश्य काशी का दृश्य काशी में पड़ता है।
तो वही चीज़ हो रही होती है इस समय विशेष में भी, जैसे माघ महीने में, तो कि जो उसी वजह से माघ मेला का बहुत महत्व है और कल्पवास का बहुत महत्व है प्रयाग में। ये सब जो बातें हैं वो ये विशेष रूप से तीर्थ पर्व की बातें होंगे, लेकिन तीर्थ में जाना ही अपने आप में, तीर्थ में जब तक वहाँ पे रहना है तब तक वो पूरा समय पर्व काल के रूप में माना जाता है। तो तीर्थाटन पिलग्रिमेज में सावधानियाँ जो हैं, इसमें मैंने पांच वीडियो बनाए हैं, एक सौ सात, एक सौ आठ, एक सौ नौ, एक सौ दस और एक सौ ग्यारह। ये अवश्य आप लोग देखिएगा। तो ये जो वीडियो है VRAT PARV Rahasya भाग दो, इसमें जो मैंने आप लोगों को जानकारी दी, जानकारियाँ दी, इन जानकारियों को अगर रखा जाए साथ में साथ में जो व्रत रहस्य वाली जो वीडियो है नंबर दो सौ तीस, इन दोनों को कंबाइन करके जब आप देखेंगे तो समझ में आएगा कि जो व्रत और पर्व के कितने कितने रहस्य हैं, डीपर मीनिंग है, और वो Sadhana में बहुत ही उपयोगी होते हैं। उनका समय के बारे में हमको जानकारी अवश्य होनी चाहिए। और प्रत्येक साधक जो होते हैं, कम से कम जो सीरियस लोग होते हैं और एक थोड़ा सा काफ़ी आगे बढ़ चुके होते हैं, उन लोग इस चीज़ को जानने का प्रयास भी करते हैं और उनको पता भी चलता है। मेरा यही एक वीडियो बनाने का उद्देश्य था कि ये सारी जानकारियाँ साधुओं के सामने आएँ। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।